android studio में अपडेट क्या है, अपडेट वर्जन में क्या क्या न्यू फीचर्स आए और क्या इम्प्रूव हुआ है। तो मैंने अभी android studio अपडेट किया है जिसमें, जिसका नाम है android studio electric E L and उसका वर्जन है 2022.1.1, राइट। तो इसमें देखेंगे क्या क्या न्यू आया है। अभी मैंने यहाँ पे आ, देखेंगे कि इमुलेटर डिवाइसेस में क्या है और app app quality insights from Firebase, मतलब कि फायरबेस को कनेक्ट करके और कैसे हम उसकी क्रैशलाइटिक्स और परफॉर्मेंस डायरेक्टली android studio में चेक कर सकते हैं और राइट। फिर उसके बाद विजुअल लिंटिंग क्या है, लॉग कैट में क्या अपडेट आए हैं, डिवाइस मिररिंग क्या है, कैसे करेंगे हम, live update compose preview. So देखते हैं क्या क्या है। तो फर्स्ट पॉइंट है कि डिवाइस और एमुलेटर में क्या क्या न्यू है। तो हम डिवाइस में जाएंगे और यहाँ पे जब मैं न्यू क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि फ़ोन में यहाँ पे रिसाइज रिसाइजेबल एक्सपेरिमेंटल करके एक डिवाइस है, जो अगर उस पर आप नेक्स्ट जाओगे तो उसमें लेटेस्ट android 13 का ए पी आई डाउनलोड करना पड़ेगा आपको। उसका नाम है तिरामिसू, राइट। तो ये करने के बाद मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, जनरेट हो जाएगा। सेकंड इसमें एक और चेंज आया है जो है डेस्कटॉप से रिलेटेड। आप डेस्कटॉप भी रन कर सकते हैं जैसे कि फायरबेस बुक पे होता है। अभी यहाँ से मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, मेरे पास ऑलरेडी दोनों जनरेट हैं। अभी ये चालू करूँगा तो मेरा थोड़ा पीसी स्लो हो जाएगा क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ साथ में। तो अभी इसको जब हम चालू करेंगे, स्टार्ट करेंगे रिसाइजेबल को, तो वहाँ पे आप उसी में आप उसको चेंज कर सकते हो, फ़ोन में देख सकते हो और एज अ टैबलेट उधर ऑप्शन आएंगे जब इसको चालू करेंगे, राइट। और फिर ऐसे ही उसको तो मतलब आपको अलग से एक इमुलेटर चार मतलब एक डिवाइस क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है टैबलेट की जगह। आप इजीली वहाँ पे एक फ़ोन का आइकॉन रहेगा, उस पर जब क्लिक करोगे तो फर्स्ट ऑप्शन फ़ोन रहेगा, अनफोल्डेड फोल्डेबल रहेगा, फिर टैबलेट रहेगा, तो आप उसको ईजिली रन कर सकते हैं। ये हो गया डिवाइस के बारे में मैं बात। सेकंड पॉइंट है इसमें app quality insights from Firebase. तो आप इसमें इजीली फायरबेस अभी यहाँ पे देखोगे, जब मैंने, आप भी अगर android studio अपडेट करोगे तो आपको भी ये ऑप्शन दिखेगा यहाँ पे ऐप क्वालिटी इंसाइट्स। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो फायरबेस का आइकॉन आएगा, आप फायरबेस को लॉगिन कर सकते हो इधर से, राइट। इधर से जिस फायरबेस पे आपका ये एप्लीकेशन आपने क्रिएट किया है, राइट, उसी को आपको यहाँ लॉगिन करना है। यहाँ से भी कर सकते हो, अदरवाइज आप यहाँ से भी android studio में लॉगिन कर सकते हो, सेम एक ही बात है आप, राइट। जैसे ही लॉगिन करोगे आप यहाँ पे आप फायरबेस के सब कुछ देख सकते हो, अम, उसकी क्रैशलाइटिक्स और परफॉर्मेंस एवरीथिंग जो भी आपने इसमें इनिशियलाइज़ किया है, करेक्ट। इसके बाद आते हैं थर्ड ऑप्शन Visual linting for view. So visual linting में क्या होता है कि आपको हम बताते हैं क्या होता है इसमें। अभी सपोज मेरे पास एक व्यू है ये वाला, राइट। अभी इसको मुझे मल्टीपल डिवाइस पे कैसे दिखता है वो देखेंगे हम। तो यहाँ पे मैं जब इसको देखूँगा लेआउट वैलिडेशंस, तो अभी मल्टी सपोर्टेड डिवाइस के लिए है ये आपकी स्क्रीन या एप्लीकेशन, तो आप उसमें देख सकते हैं कि व्यू कैसे दिख रहा है उसमें, राइट। यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू है या वो सही प्रॉपर दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। अभी जो टेक्स्ट व्यू है वो डायनेमिकली इसमें असाइन होता है। अगर हमको चेक करके देखना है तो वी कैन चेक इट. यहाँ पे चलो एक कोई वैल्यू डाल देते हैं और टेक्स्ट, और यहाँ पे डाल देते हैं हाई यूज़र। तो आप देखोगे यहाँ पे देखो ये आ गया एक वैल्यू यहाँ पे आ गया। तो अभी आप देखोगे टैबलेट में कैसे दिखेगा, डेस्कटॉप पे कैसे दिखेगा, फोल्डेबल डिवाइस है उसमें कैसे दिखेगा, छोटा फ़ोन है उसमें कैसे दिखेगा, राइट। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं। फिर एक और आता है यहाँ पे कि अभी हम ए डी बी के थ्रू डिवाइस कनेक्ट करते हैं, लाइक वाईफाई सेम होना चाहिए उसका। और अभी इसमें एक और ऑप्शन है, जैसे आप सेटिंग में जाओगे तो यहाँ पे सेटिंग में जाके ये एक और ऑप्शन यहाँ पे ऐड हो गया है एक्सपेरिमेंटल करके। एक्सपेरिमेंटल पे आप जाओगे तो यहाँ पे आपको यहाँ क्लिक करना है, मैंने ऑलरेडी क्लिक किया हुआ है, enable mirroring of physical Android device. तो आप डिवाइस वाईफाई के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं और अगर उसमें नेट भी बंद है तो भी आप कनेक्ट कर सकते हो उसको थ्रू द यूएसबी. जैसे आप कनेक्ट करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा रनिंग डिवाइसेस। जब रनिंग डिवाइसेस में जाएंगे तो अभी देखो मेरे एक भी डिवाइसेस कनेक्टेड नहीं है, बट अभी मैं यहाँ पे एक डिवाइस कनेक्ट करता हूँ, मेरा मोबाइल कनेक्ट करता हूँ, तो यहाँ पे आ जाएगा वो डिवाइस ईजिली, राइट। अब मैंने जैसे ही कनेक्ट किया यहाँ पे आ गया। अभी आप देख रहे होंगे इसका नेट भी चालू नहीं है, राइट। देखो यहाँ पे नेट भी चालू नहीं है, मैं नेट भी चालू कर सकता हूँ, अदरवाइज आ गया, राइट। ओके, तो ऐसे ये इजीली आप कितनी भी डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं इसमें, उसको फिर यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने इसको रिमूव कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे ये प्रीव्यू देख सकते हैं। इसके बाद और क्या नया है इसमें, लॉग कैट। लॉग कैट में क्या क्या चेंजेस हुई है android studio में। तो अभी मैं जब लॉग कैट में जाऊंगा तो अभी आप देखोगे यहाँ पे, ओके, अभी मैंने रन नहीं किया इसलिए वो दिख नहीं रहा आपको कुछ भी, बट जैसे ही मैं अगर इसको रन करता हूँ, सपोज मैं मेरी डिवाइस ही कनेक्ट कर लेता हूँ और उसी पे ही रन करते हैं। तो मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ, या मेरी डिवाइस कनेक्टेड हो गई। और यहाँ पे लॉग कैट के ऑप्शन से यहाँ फ़िल्टर भी आ गए हैं, आपको पैकेज नेम के हिसाब से देखने का है या फिर यहाँ पर भी है ऑप्शंस, है ना। और ये इजीली इसमें अच्छे से दिखता है। और यहाँ पे मैं जिस डिवाइस पे रन कर रहा हूँ उस पर कनेक्ट किया, राइट। तो ये इसका इम्प्रूवमेंट हुआ है यहाँ पे। अभी मैं यहाँ पे कुछ फ़िल्टर लगाऊंगा, सपोज़ यहाँ पे करूँगा, करेक्ट। कुछ सर्च करना है मुझे तो मैं यहाँ पे सर्च कर सकता हूँ, सपोज़ अनिल, यहाँ पे कुछ आ रहा है अनिल का, या फिर यूज़र्स, तो ऐसे मैं इसको फ़िल्टर भी कर सकता हूँ, करेक्ट। तो ये हुआ लॉग कैट का। अभी हम देखेंगे और क्या इसमें चेंजेस हैं।
अभी अब आप आएंगे तो एक मिनट मैं डिवाइस निकाल देता हूँ और करेक्ट। तो हमने लॉकेट भी देख लिया, अभी आता है डिवाइस मिररिंग देखा और लाइव अपडेट कंपोज वो भी देख सकते हैं। तो अभी मैंने एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया है कंपोज का, वो भी देखते हैं। यहाँ पे आ गए, यहाँ पे आ गए तो हम आ, ये इसका ये देखेंगे डिज़ाइन, इधर इसका डिज़ाइन दिखेगा। अभी यहाँ पे आप देख रहे होंगे अप टू डेट दिखा रहा है डिज़ाइन। अगर आपका लाइव अपडेट यहाँ पर भी दिखता है यहाँ पे, और उसको इनेबल करना है तो आप सेटिंग में जाके और यहाँ पे एडिटर में जाके, या फिर आप लाइव भी सर्च कर सकते हो डायरेक्टली। लाइव आप जब सर्च करोगे तो एडिटर में एक यहाँ पे लाइव एंड एडिट दिया है, तो आपको ये क्लिक होता है बाय डिफ़ॉल्ट, अगर नहीं हुआ तो आप कर सकते हो, राइट। अभी यहाँ पे आपको देख रहा होगा कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ट्राई किया था रन करके, इसलिए वो दिख रहा है आपको। अगर मैं यहाँ पे कुछ भी चेंज करता हूँ या यहाँ पे करता हूँ यूज़र, तो देखो ऊपर लोडिंग चल रहा है, जैसे अप टू डेट हुआ इधर मुझे दिख गया यूज़र। तो आप यहाँ पे चेंज करोगे इजीली, आप यहाँ पे चेंजेस देख सकते हो कंपोज में, राइट। उसके बाद अगर मुझे ट्राई करना है यहाँ पे कुछ कलर अगर देखें, ओके let's see, यहाँ पे बैकग्राउंड देख के देखता हूँ मैं, background colour and colour dot suppose then blue. तो मुझे कुछ ज़रूरत नहीं है रन करने की, कुछ ऑटोमेटिक हो गया और यहाँ पे अप टू डेट दिखा रहा है, अप टू डेट दिखा रहा है मतलब यूआई, तो मैं इजीली उस टाइम देख सकता हूँ। तो इसको बोलते हैं लाइव चेंजेस हो रही हैं, मैं टाइप करता जा रहा हूँ और उसी टाइम चेंजेस हो रही हैं, राइट। तो ये इसमें चेंजेस थी। अभी हम आपको ये जब android studio आप अपडेट करोगे तो यहाँ पे न्यू आ जाता है क्या क्या हुआ है फीचर, आप सेटिंग में जाके भी कर सकते हो या फिर उनकी साइट पे आप गए जब इस पे तो यहाँ पे देख सकते हो उसमें क्या क्या चेंज है और रिलीज़ नोट्स भी पढ़ सकते हो आप, राइट। तो अभी यहाँ पे आप जाओगे तो देखो यहाँ पे सब दिया है जो हमने ऑलरेडी पढ़ा है, फायरबेस। फिर आप जब फायरबेस लॉगिन कर लोगे तो आपको ऐसे दिखेगा जिसमें आप क्रैशलाइटिक्स देख सकते हो, राइट। और इश्यूज़ सब जो भी है, आप किस डिवाइस पे इश्यूज़ है, मतलब सेम आप जो फायरबेस कंसोल पे देखते हो वो यहाँ पे देख सकते हो। तो इसका यही एडवांटेज है कि फायरबेस कंसोल पे जाने की जरूरत नहीं, आप इधर भी देख सकते हो। रिसाइजेबल इमुलेटर हमने देखा, अभी जो मैं मेरे इधर रन नहीं हो रहा था, मतलब चालू नहीं हो रहा था स्टार्ट, तो आप जब उसको स्टार्ट करेगा तो ये देखो रिसाइजेबल एक्सपेरिमेंटल, तो यहाँ पे ये जो आइकॉन है यहाँ पे फ़ोन, अनफोल्डेबल फोल्डर और टैब, टैब, टैबलेट, तो आप इसको ईजिली स्विच कर सकते हो दूसरी डिवाइस पे। यहाँ पे आप इसको स्क्रॉल कर सकते हो, यहाँ वॉइस कम ज़्यादा कर सकते हो, राइट। और भी चीज़ें हैं यहाँ पे। यहाँ पे डायरेक्टली जो आप इसको चालू करोगे तो नीचे शायद वो बैक जाने का और होम पे जाने का ऑप्शन नहीं होगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो वो डायरेक्टली हो जाएगा।
उसके बाद ये हमने देख ही लिया है visual linting for view, okay, different different views के लिए कैसे आ, वो दिखता है, डिफरेंट डिफरेंट मतलब एक साथ में आप व्यू देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट डिवाइस पे। उसके बाद मिररिंग कैसे चालू कर सकते हैं, इनेबल कर सकते हैं, यहाँ पे देख लिया हमने, राइट। सेम टू सेम वो ये लॉक कैट हमने देख लिया। फिर यहाँ पे ये डेस्कटॉप का था जो रन करना था। यहाँ बिल्ड एनालाइज़र में भी आप देख सकते हो कि जब आप बिल्ड एनालाइज करोगे उसमें कौन सा पैकेज यूज़ हो रहा है, उसको कितना टाइम ले रहा है, वो सब। यहाँ पे फिर रेंडरिंग हाइलाइट्स, मतलब वही रन टाइम, आप rendering highlights is different, like suppose आप कुछ विजिट सेलेक्ट करोगे तो उसमें आपको दिखेगा कंपोज वगैरह, तो यहाँ पे देख सकते हो और भी चीज़ें होगी। तो अभी यहाँ पे जब आप कुछ इशू आया जो हमने एक देखा था मल्टी स्क्रीन के लिए, अगर उस पर किसी स्क्रीन में आपको इशू है तो आप उधर एक प्रॉब्लम करके आता है, उधर आप देख सकते हो। जैसे कि android studio में गया और यहाँ पे एक प्रॉब्लम करके है, मैं उसमें ये कंपोज का है, मैं दूसरे प्रोजेक्ट में जाता हूँ जिसमें यूआई है ऑलरेडी। तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम करके आता है, आ, देख क्यों नहीं रहा है, ओके let me check. तो यहाँ पे हम लेआउट वैलिडेशन में जाएंगे, जो डिफरेंट डिफरेंट स्क्रीन दिखेंगे यहाँ पे। अभी यहाँ पे कुछ इशू आएगा तो हम यहाँ पे देख सकते हैं विजुअल वर्जन कंट्रोल, नहीं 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 नहीं, ऐप इंस्पेक्टर नहीं, प्रॉब्लम्स, या ये आगे प्रॉब्लम्स। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि किसी में कुछ प्रॉब्लम्स है तो उसको कैसे चेंज करना है, क्या चेक करना है। फिर यहाँ पे ऑप्शंस भी दिए हैं किस टाइप की प्रॉब्लम्स आएगी, क्या आएगी, करेक्ट। उसके बाद ये हमने लाइव देख ली, जैसे यहाँ पे आपने कुछ भी चेंज किया तो इधर लाइव दिख जाएगा आपको। यहाँ पे ये लोडिंग हो रहा है, मतलब ये चेंज नहीं हुआ तो लाइव अब अप टू डेट आ गया, मतलब अप टू डेट हो गया। सो ये वही है और बाकी है जो आप पढ़ सकते हो। तो इतना इंडस्ट्री अच्छा है, ये android studio अपडेट किया तो दैट्स ऑल।